के लिए एक अच्छी खबर जो है अपडेट निकल कर आ रहा है कि आप सभी को बताना चाहता हूँ कि छत्तीसगढ़ में जो है अट्ठारह हज़ार पदों पर जो है भर्ती होगी। माननीय श्री मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा जो जो है घोषणा किया जा रहा है कि अट्ठारह हज़ार पदों पर जो है छत्तीसगढ़ में भर्तियाँ जो है होगी और कौन कौन से पोस्ट हैं और कितने कितने पदों पर जो है भर्ती होना है, कौन से कैटेगरी वाले स्टूडेंट के लिए कितना पोस्ट रहेगा, तो इसके लिए आपका जो है भर्ती विज्ञापन भी जारी हो चुका है। आपको बताना चाहता हूँ अभी शिक्षक के बारह हज़ार चार सौ नवासी पदों पर भर्ती होना है, हॉस्टल वार्डन के तीन सौ नब्बे पदों पर भर्ती, आमीन पटवारी के जो है दो सौ अट्ठासी पदों पर भर्ती होना, एडीओ के जो है चार सौ पंद्रह पदों पर भर्ती होगा, सीएफ के जो है तीन हज़ार से अधिक पदों पर सीएफ और डीएफ का आरआई के भर्ती होना। सहकारिता विभाग में तो सहकारिता विभाग में जो है समिति प्रबंधक और सुपरवाइज़र के जो है तीन हज़ार पदों पर भर्ती होना। वहीं ट्रैफिक पुलिस की बात करें तो ट्रैफिक पुलिस के लिए दो हज़ार पदों पर भर्ती होना, जेल प्रहरी के भी दो हज़ार पदों पर भर्ती होना, वहीं वन विभाग में जो है चार सौ से अधिक पदों पर जो है भर्ती होना है। तो छत्तीसगढ़ के सभी स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छी अपडेट है। आप लोगों के पास एक अच्छा अवसर है, सुनहरा मौका है। इस अवसर को, इस मौके को जाने मत दीजिए, क्योंकि छत्तीसगढ़ में जो है पहली बार आप सभी स्टूडेंट के लिए अट्ठारह हज़ार पदों पर जो है भर्ती निकल कर आया है और माननीय श्री मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा कहा जा चुका है और आप लोगों के अट्ठारह हज़ार पदों पर जो है भर्ती होना ही होना है। और कुछ दिन पहले जो है कहा गया था कि तीन महीनों में आपका सात हज़ार पदों के लिए भी सात हज़ार वैकेंसीज अगले तीन महीनों में आप लोगों के लिए निकाला जाएगा। तो छत्तीसगढ़ में जो है आप लोग वैकेंसीज़ के टेंशन ना लीजिए। ये मत सोचना कि छत्तीसगढ़ में वैकेंसीज नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है। बस आप लोग अपनी तैयारी अच्छे से कीजिए। आप ही अपने खुद में कमजोरी करते हैं और दोष डालते हैं कि वैकेंसीज नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है। ऐसे बात नहीं है कि वैकेंसीज नहीं आ रहा है, वैकेंसीज आ रहा है, लेकिन आप लोग जो है उस लेवल की मेहनत ही नहीं करते। आप लोग बस यही सोचते हैं कि कब जो है शिक्षक का भी सी जी टेट का मॉडल आंसर रिज़ल्ट आना बाकी है। जैसे से मॉडल आंसर रिज़ल्ट आएगा, आप ऐसे हर एक स्टूडेंट के मन में प्रश्न उठेगा जिनका C G TET exams qualify हो जाएगा, कब शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन आएगा, कब ये आएगा। आप ये बताइए, नोटिफिकेशन आता है उसके बाद आप क्या उखाड़ लेते हैं, बताइए क्या कर लेते हैं। नोटिफिकेशन आएगा तो एक महीने में एग्ज़ाम्स की तैयारी कर लेंगे क्या, बताइए? नहीं कर पाएंगे। तो ऐसा क्यों सोचते हैं? बस सोचिए कि किसी भी तरह कंपटीशन एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई हो सके। जितना ज़्यादा आपको टाइम मिलेगा उतना ज़्यादा आपकी स्टडी प्रिपरेशन अच्छे से हो पाएगा। तो मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ अट्ठारह हज़ार पदों पर जो है आप लोगों को भर्ती होना है। तो अभी से जो है प्रिपरेशन में जो है जुट जाइए, नोटिफिकेशन के इंतज़ार मत कीजिए, नोटिफिकेशन आएगा ही आएगा।
आप उसकी टेंशन ना लीजिए। यदि आपके एग्ज़ाम्स की तैयारी अच्छे से हो रहा होगा, अच्छे से होगा आपके एग्ज़ाम्स की तैयारी, तो आप एग्ज़ाम्स में अच्छे से परफॉर्मेंस कर सकते हैं, एग्ज़ाम्स में अच्छे से नंबर आपका आएगा और आपका सिलेक्शन होगा। तो डर किस बात की है? तो बस मेहनत करने से आपको पीछे जो है नहीं हटना और सिलेबस में आपका जो है चेंजेस होता रहता है। एक चीज़ बताना चाहता हूँ, आप ऐसे काफ़ी स्टूडेंट को तो लगता है कि सिलेबस जो है पिछले साल जो सिलेबस था वो इस साल भी रहेगा, हर साल रहेगा, सिलेबस जो है बदलने वाला नहीं है। तो आपके जानकारी के लिए आपको अपडेट करना चाहता हूँ कि सिलेबस जो है बदल सकता है, हर बार जो है वही सिलेबस रहे ऐसा भी नहीं होता, सिलेबस में चेंजेस देखने को मिलता है। अभी एसआई भर्ती परीक्षा में ही सिलेबस देखने चेंजेस देखने को मिल रहा है, जिसमें जो है एसआई सूबेदार प्लाटून कमांडर के जो 975 पदों पर जो है भर्ती होना है। छः नवंबर को इसके लिए एग्जाम्स है, सोलह अक्टूबर तक आप जो है आवेदन कर सकते हैं। तो इसमें जो है क्या कुछ कहा गया है, तो इसमें जो है सिलेबस बिल्कुल ही फ्रेश है, रिफ्रेश एकदम नया जो है सिलेबस आप लोगों के लिए पेश किया गया है। तो बस आप लोगों को अपना मेहनत अच्छे से करना, मेहनत करने से पीछे नहीं हटना है, आपका सिलेक्शन जो है अवश्य रूप से हो पाएगा। तो ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए, कुछ करने के लिए आपको तो मेहनत करना पड़ेगा, बिना मेहनत के तो आपको सफलता और गवर्नमेंट जॉब की बात है तो गवर्नमेंट जॉब तो मिलने वाला नहीं है बिना मेहनत के। तो छत्तीसगढ़ में जो है आप सभी स्टूडेंट के लिए अच्छी अपडेट है। अठारह हज़ार पदों पर जो है आप लोगों के लिए वैकेंसीज भर्तियाँ होने वाले हैं। तो बस आप लोगों को अपना मेहनत जो है अच्छे से करना है, खुद के ऊपर भरोसा रखना है। और छत्तीसगढ़ में सहकारिता विभाग में तीन हज़ार पदों पर, पुलिस विभाग में नौ सौ पचहत्तर पोस्ट, टीचर के जो है बारह हज़ार चार सौ नवासी, खाद्य विभाग में अंठावन पोस्ट है। राज्य लोक सेवा आयोग सी जी पी एस सी में दो सौ, महिला होमगार्ड के उन्नीस सौ पोस्ट है, सी एफ और डी एफ के तीन हज़ार से भी ज़्यादा, पशुपालन विभाग में डेढ़ सौ पोस्ट, कृषि विभाग में ढाई सौ पोस्ट से ज़्यादा, सिविल जज के लिए अड़तालीस और वन विभाग में टोटल चार सौ। तो इस तरह से आप लोगों के लिए upcoming vacancy जो आने वाला है, तो अट्ठारह हज़ार पदों पर जो है आप लोगों के लिए बम्पर भर्ती निकलने वाला है। तो बस अपने कमजोरी मत बनाइए, अपनी ताकत बनाइए और एग्ज़ाम्स में जो है जुट जाइए। जितना हो सके एग्ज़ाम्स की तैयारी आप अच्छे से कीजिए ताकि आपका सिलेक्शन हो सके और आपका जो है सिलेक्शन अवश्य रूप से हो पाएगा, ये कह सकते हैं। आपके मेहनत के अनुरूप ही आपको जो है रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। तो बस अपना मेहनत अच्छे से कीजिए, आपका सिलेक्शन जो है डेफिनेटली हो पाएगा। तो बस किसी और के बारे में मत सोचिए, सिर्फ आपको अपने स्टडी के बारे में सोचना है। आने वाला कल हमारे आज से जो है बेहतर ज़रूर होगा, ये सोचकर आप जो है स्टडी कीजिए। आज कोई भी वो हर एक बुरे वक्त का एक दौर होता है, ये बुरा वक्त है, ये भी कट जाएगा।
काफ़ी स्टूडेंट होते हैं जो गिव अप कर देते हैं, बस उनको रिज़ल्ट अच्छा मिलने वाला ही रहता है, गवर्नमेंट जॉब में सिलेक्शन उनका होने वाला ही रहता है कि वो छोड़कर चले जाते हैं। इसलिए अगर आपको अभी सफलता नहीं मिल रही तो आपको निरंतर प्रयास करते रहना, करते रहना, एक दिन आप सफल ज़रूर होंगे। तो छत्तीसगढ़ में 18000 पदों पर जो है आप लोगों के लिए वैकेंसीज आने वाला। तो प्लीज़ अगर वीडियोस आप लोगों को अच्छा लगा हो, जो भी जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड किया, सभी जानकारी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करके रख लीजिए ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूँ आप लोगों को नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले मिल सके। तो आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ वीडियोस को जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जो है शेयर कीजिए और कोई भी डाउट्स हो तो आप जो है कमेंट कर सकते हैं। और आप लोगों के लिए मैं इसी तरह से नई नई वैकेंसीज, गवर्नमेंट जॉब की वैकेंसीज, करंट अफेयर्स डेली आप लोगों को नई नई सूचना के संबंध में जो है जानकारी बताता रहूँगा। तो छत्तीसगढ़ में जो है बारह अट्ठारह हज़ार पदों पर जो है आप लोगों के लिए वैकेंसी जो है आने वाला है। तो बस आप लोगों को एग्ज़ाम्स की तैयारी में जो है जुट जाइए, जितना हो सके एग्ज़ाम्स की तैयारी कीजिए, आप ही लोगों को बेनिफिट जो है देखने को मिलेगा। तो 10 वैकेंसीज है, 10 से भी ज़्यादा वैकेंसीज आने वाले समय में आप लोगों को देखने को मिल सकता है। वो शिक्षक, हॉस्टल वार्डन, आमीन पटवारी, A D O, C F N D F, R I, सहकारिता विभाग, ट्रैफिक पुलिस, जेल प्रहरी, वन विभाग। तो वैकेंसीज तो बहुत है। तो टोटल जो है 18000 पदों पर जो है भर्ती आप लोगों के लिए निकाला जाएगा। तो बस अपना मेहनत अच्छे से कीजिए, खुद के ऊपर भरोसा कीजिए, बिलीव कीजिए, आपका सिलेक्शन जो है अवश्य रूप से देखने को आगे मिलेगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए ताकि मैं आप लोगों के लिए नए नए वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी आप लोगों को प्रोवाइड करा सकूँ। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब सपोर्ट कीजिए और कोई भी डाउट्स हो तो आ, कमेंट करना और आप सभी के डाउट क्लियर करने की मैं अवश्य रूप से कोशिश करूँगा। तो प्लीज़ इसी तरह से चैनल्स पर आप सभी लोगों को नई नई वीडियोज़ जो है मिलते रहेंगे। धन्यवाद आप सभी स्टूडेंट का। मिलते हैं किसी और नए वीडियोस में और आप लोगों को एक नई जानकारी नए वीडियोस में मैं देने की कोशिश करूँगा। So thank you.